हेलो लिसनर्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल movie mirror बाय अवी में। मूवी की शुरुआत में हमें कोल दिखाया जाता है, जो अपने भाई डकैत को ढूंढते हुए एक पार्टी में आया है, जहां उसे पता चलता है कि उसके भाई ने खुद को एक रूम में बंद कर लिया है। अब कोल गेट तोड़ता है और हम देखते हैं कि डकैत की बैक पे कई सारे घाव के निशान हैं, मानो किसी ने उसे नोचा हो। कोल अपने भाई को रूम से बाहर लाता है तो उसका भाई कहता है कि पापा मुझे बुला रहे हैं। कोल कहता है कि वो मर चुके हैं। तभी उस पार्टी में सारे लोग उन दोनों का वीडियो बनाने लगते हैं। कोल उन्हें रोकता है। उसके पलटते ही उसका भाई कोल के सीने में चाकू घोंप देता है और फिर बाहर जाके अब एंट्री होती है मिया की, जिसके घर पे कई सारे लोग आए हुए हैं, क्योंकि आज उसके मॉम की सेकंड डेथ एनिवर्सरी है। लेकिन अभी भी मिया अपनी मॉम को भुला नहीं पाई है, इसीलिए वो अपना ज्यादातर समय अपनी दोस्त जेड, उसका भाई राइली और उसकी मॉम सू के साथ बिताती है। तभी मिया को राइली का फोन आता है। वो कहता है कि जेड उसे पिक करना भूल गई है, तो मिया उसे पिक करने जाती है। घर जाते समय सड़क पे उन्हें घायल कैंगरू दिखता है जो तड़प रहा है। राइली कहता है कि हमें इसकी हेल्प करनी चाहिए। मिया कहती है कि ये बच नहीं पाएगा। राइली कहता है कि कम से कम हम इसकी तकलीफ से इसे मुक्त तो कर सकते हैं, यानी इसे मार दें। तो मिया और राइली उसको कार से मारने का सोचते हैं, लेकिन हिट करने से जस्ट पहले मिया कार को साइड से निकाल लेती है। राइली इस बात से थोड़ा गुस्सा होता है और बात यहीं एंड हो जाती है। अब दोनों घर आते हैं, जहां राइली जेड से कहता है कि तुम मुझे पिक करना कैसे भूल गई, और मॉम को बताने की धमकी देता है। दरअसल जेड अपने बॉयफ्रेंड डैनियल, जो जेड और मिया दोनों का कॉमन फ्रेंड है, उससे बात करने में राइली को पिक करना भूल गई थी। तभी मिया फोन में एक वीडियो बताती है जिसमें उनकी फ्रेंड हेली के घर पे एक गेम खेला जाता है जिसमें लोग भूतों को बुलाते हैं। मिया इस बात को लेके बेहद उत्सुक थी, लेकिन जेड कहती है कि ये सब फेक है, हेली बस स्कूल में फेमस होने के लिए सब नाटक करती है, लेकिन मिया उससे फोर्स करती है। अब दोनों जैसे ही पार्टी में जाने लगते हैं तो राइली भी साथ चलने को कहता है। जेड मना करती है तो राइली कहता है कि मैंने अभी तक मॉम को नहीं बताया है कि तुम मुझे पिक करना भूल गई थी, अगर साथ नहीं चलने दिया तो जरूर बता दूंगा। राइली जेड को ब्लैकमेल करने में कामयाब होता है। अब तीनों पार्टी में पहुंच जाते हैं। हम साफ देख सकते हैं कि जेड को सब जानते हैं, लेकिन मिया को वहां कोई खास पसंद नहीं करता, मानो मिया यहाँ वेलकम ना हो। अब डैनियल भी वहां आ जाता है और अब समय था गेम शुरू करने का। हेली और उसका दोस्त जॉश एक चेयर लाते हैं और सबसे पूछते हैं कि पहले कौन आएगा। तभी मिया देखती है कि जेड ने अपने बॉयफ्रेंड डैनियल का हाथ पकड़ा हुआ है। ये देखते ही शायद मिया को जेड से जलन हुई या फिर लोगों के बीच अपनी जगह बनाने के लिए, कारण चाहे जो भी हो, मिया पहले जाने के लिए अपना हाथ खड़ा कर देती है। ऐसा करते ही वो सबकी नजरों में आ जाती है। अब जॉश मिया को एक चेयर पे बैठाता है और एक बेल्ट से कस के बाँध देता है। इधर हेली गेम के रूल्स बताती है। रूल नंबर वन, सामने एक हाथ रखा जाएगा जिसे पकड़ के कहना होगा talk to me. Rule number two, इसके बाद कहना होगा I let you in. Rule number three, ऐसा कहते ही 90 सेकंड्स का टाइमर शुरू कर दिया जाएगा और टाइम पूरा होने से पहले हाथ को छोड़ना होगा और कैंडल को बुझाना होगा। मिया पूछती है कि अगर 90 सेकंड से ज्यादा हो जाए तो क्या होगा। जॉश कहता है कि उसके बाद वो हमेशा के लिए तुम्हारे साथ रहेंगे और अगर उनके वश में रहते हुए तुम मर गई तो वो तुम्हें ले जाएँगे। राइली इन सबसे थोड़ा बेचैन हो जाता है, लेकिन जेड उसे समझाती है कि ये सब झूठ है। अब बारी थी खेल शुरू करने की। मिया उस हाथ से हाथ मिलाती है और कहती है, टॉक टू मी। सामने एक भयानक सी औरत बैठी है। हेली कहती है कि बस बोलो। मिया डरते हुए कहती है, आई लेट यू इन. तभी उसे जोर का झटका लगता है और उसकी साँसें रुक जाती हैं। अब उसकी आँखें काली होने लगती हैं और इसके तुरंत बाद मिया जोर जोर से हंसने लगती है और हँसते हँसते अचानक से चुप हो जाती है। वो आत्मा पूरी तरह से मिया के अंदर आ चुकी थी। अब मिया राइली को देख के कहती है, वो तुम्हें पसंद करते हैं। तभी रूम का गेट अपने आप खुलता है। सभी बेहद डर जाते हैं और तभी झटके से वो गेट बंद हो जाता है। सब बहुत ज्यादा एक्साइटेड हो जाते हैं। अब वो आत्मा राइली को देख के कहती है कि वो तुम्हारे पीछे है, वो तुम्हें काट डालेंगे बच्चे। तभी हेली कहती है कि 83 सेकंड्स हो गए हैं, मिया से वो हाथ लो। लेकिन जॉश मिया से वो हाथ नहीं ले पाता। मिया ने उस हाथ को कस के पकड़ लिया है। इधर 90 सेकंड्स क्रॉस होते ही रूम की लाइट्स बंद हो जाती हैं। अब वो आत्मा राइली को देख के एक ही बात बार बार बोलने लगती है। अब जॉश के साथ हेली भी मिया से वो हाथ खींचती है और फाइनली वो हाथ छूट जाता है और एक बंदा कैंडल बुझा देता है। सब कुछ एकदम से शांत हो जाता है। मिया हंसने लगती है और कहती है कि वो कमाल था। मिया को नॉर्मल देख बाकी सभी भी रिलैक्स हो जाते हैं। हेली कहती है कि अभी तक का बेस्ट था। अब पार्टी से घर आने के बाद हम देखते हैं कि राइली आज की घटना से काफी डरा हुआ है। वो जेड से कहता है कि क्या मैं आज तुम्हारे पास सो जाऊं? जेड मना कर देती है। दरअसल मिया आज इन्हीं के घर पे सोने वाली थी, तो राइली मिया से पूछता है और मिया हाँ कहते हुए उसे अपने पास सुला देती है। अब मिया पूछती है कि क्या तुम्हें हाथ वाले गेम से डर लगा? राइली कहता है हाँ, थोड़ा सा। राइली पूछता है कि क्या तुम्हें डरावने सपने आते हैं? मिया कहती है कि मुझे एक सपना बार बार आता है जिसमें मैं खुद को मिरर में देख रही हूँ, लेकिन मिरर में मेरी कोई परछाई या रिफ्लेक्शन नहीं है, जैसे मेरा कोई वजूद ही ना हो। राइली पूछता है कि तुम्हारे मॉम की डेथ कैसे हुई? मिया कहती है कि उन्होंने गलती से बहुत सारी नींद की गोलियाँ खा ली थी। मेरे डैड सोफे पे सो रहे थे। बाद में पता चला कि उनके नाखूनों में गेट की लकड़ी के टुकड़े थे। उन्हें मदद चाहिए थी।
लेकिन डैड उनकी मदद के लिए वहाँ नहीं थे। राइली कहता है कि मॉम नहीं है तो क्या हुआ, मैं और जेड तो हैं, हम हमेशा तुम्हारे साथ रहेंगे। अब हम देखते हैं कि राइली फोन देखते हुए सो गया है और मिया उसका फोन और ईयरफोन्स हटा देती है। तभी पीछे से एक अजीब सा काला हाथ आता है। अब अगले दिन सुबह जेड और मिया हेली के पास जाते हैं और कहते हैं कि मेरी मॉम नौ बजे बाहर जाने वाली है, तो क्या तुम और जॉश वो हाथ लेके घर आ सकते हो? हेली मान जाती है। अब जेड की मॉम के जाने के बाद सभी लोग वहां इकट्ठा होते हैं और जॉश डैनियल के सामने वो हाथ रखता है। तभी मिया पूछती है कि ये हाथ तुम्हें कहाँ से मिला? जॉश कहता है कि ये हाथ एक साइकिक का है। साइकिक का मतलब एक ऐसा इंसान जिसके पास कुछ ताकतें हों, जैसे भविष्य देख लेना या मरे हुए लोगों से बात करना। तो उसके मरने के बाद लोगों ने उसका हाथ काट के उस पर प्लास्टर कर दिया ताकि और भी लोग भूतों से बात कर सकें। हेली कहती है कि ये भी माना जाता है कि ये हाथ किसी शैतान के पुजारी का था। अब जॉश डैनियल को बांधता है और खेल शुरू होता है। जैसे ही डैनियल वो हाथ पकड़ता है, उसे सामने कोई दिखाई देता है जिसे वो बेहद डर जाता है। डैनियल डरते हुए कहता है आई लेट यू इन, और उसे भी जोर से झटका लगता है और सांसें रुक जाती हैं, लेकिन मिया से थोड़ी ज्यादा देर तक। डैनियल को ऐसा देख जेड परेशान हो जाती है। तभी डैनियल की आंखें भी काली होना शुरू हो जाती हैं, लेकिन ये आत्मा थोड़ी ठरकी टाइप की होती है और डैनियल उस आत्मा के वश में कुछ आपत्तिजनक हरकतें करने लगता है, वो भी जेड के डॉग के साथ। तभी जॉश वो हाथ खींच लेता है और डैनियल होश में आता है। अब सभी का हंस हंस के बुरा हाल था। डैनियल नाराज होके वहां से चला जाता है। अब हेली पूछती है कि नेक्स्ट कौन आना चाहेगा? मिया कहती है कि मैं। और फिर शुरू होता है इनका अजीब खेल। एक एक कर सभी इसका हिस्सा बनते हैं। पार्टी ओवर होने ही वाली होती है कि राइली कहता है कि मुझे भी ट्राई करना है। जेड मना करते हुए कहती है कि तुम अभी छोटे हो, तुम ये नहीं कर सकते। अब जेड और राइली के बीच में बहस होती है और जेड वहां से चली जाती है। राइली उदास हो जाता है तो मिया कहती है कि ठीक है, लेकिन सिर्फ 50 सेकंड्स के लिए। अब जॉश राइली को बांधता है और हेली कैंडल जलाती है। अब राइली कहता है Talk To Me. ऐसा कहते ही राइली के सामने कोई आता है, लेकिन हैरानी की बात यह थी कि औरों के जैसे राइली उस आत्मा को देख के डरा नहीं। राइली अपनी आंखें बंद करता है और कहता है आई लेट यू इन, और वो आत्मा उसमें आ जाती है। अब राइली कहता है मैं तुम्हें तकलीफ नहीं देना चाहती थी मिया, यानी ये मिया की मॉम है, इसीलिए राइली डरा नहीं। अब मिया की मॉम कहती है कि मुझे माफ कर दो, मैं तुम दोनों से बेहद प्यार करती हूँ। तभी हेली कहती है कि 50 सेकंड्स हो गए हैं, लेकिन मिया मना कर देती है। वो कहती है कि ये मेरी मॉम है, मुझे उनसे बात करने दो। अब मिया की मॉम कहती है कि तुमने बहुत अच्छे से खुद का ध्यान रखा है Mia, I am proud of you. तभी राइली बोलते बोलते रुक जाता है।
ज़ोर से अपना सर उस टेबल पे मारता है, जिससे रायली के सर से खून निकलने लगता है। किसी को कुछ समझ आता, उससे पहले रायली एक और बार अपना सर उस टेबल पे पटकता है और अब वो अपनी आँख निकालने की कोशिश करता है। मिया और जॉश उसे रोकने की कोशिश करते हैं, लेकिन रायली नहीं रुकता। तभी उसकी चेयर ज़ोर से साइड में खिंच जाती है और अब उधर पड़ी टेबल पे अपना सर मारने लगता है। तभी इतना शोर सुन के जेड वहाँ आ जाती है। अब रायली पूरी ताकत से एक आखिरी बार अपना सर मारने ही वाला होता है कि जेड अपना हाथ उस टेबल और रायली के सर के बीच में रख देती है, जिससे रायली बच तो जाता है, लेकिन बेहोश हो जाता है। अब जेड 911 पे कॉल करती है और वहाँ पुलिस आ जाती है। रायली को फौरन हॉस्पिटल ले जाया जाता है और सभी को पूछताछ के लिए पुलिस स्टेशन। अब हम देखते हैं कि मिया अपने डैड के साथ अपने घर आई है। उसके डैड उससे पूछते हैं कि वहाँ क्या हुआ, मुझे सच बताओ। मिया कहती है कि आपने मॉम की डेथ के बारे में कौन सा सच बोला है। ऐसा कहते हुए मिया वहाँ से अपने रूम में चली जाती है। अब हम देखते हैं कि मिया अपने साथ वो हाथ भी ले आई है, लेकिन मिया का अपने घर पे मन नहीं लगता तो वो वहाँ से कैब लेती है और सीधा रायली के हॉस्पिटल चली जाती है, जहाँ वो रायली की हालत देखती है, जो बहुत ज़्यादा खराब है। तभी रायली की मॉम सू वहाँ आती है और मिया से कहती है कि यहाँ से चली जाओ, तुमने ज़रूर इसे कुछ नशे की चीज़ दी होगी, यहाँ से चली जाओ वरना मैं पुलिस को बुलाऊँगी। अब मिया निराश होकर वहाँ से जाने लगती है। तभी डैनियल उसे देख लेता है। मिया को ऐसे परेशान देख उसे अच्छा नहीं लगता। वो कहता है कि मैं तुम्हें घर छोड़ देता हूँ। अब दोनों डैनियल की कार में मिया के घर जाते हैं, जहाँ मिया कहती है कि क्या आज रात तुम यहीं रुक सकते हो, मुझे अकेले नहीं सोना। डैनियल मान जाता है। देखो, दोनों दोस्त हैं और डैनियल की एक गर्लफ्रेंड भी है। वो अच्छा लड़का है, मुनावर नहीं है जो टू टाइमिंग करे। <laughs> खैर, अब दोनों सो जाते हैं। तभी मिया को सपना आता है कि उसके डैड उसकी मॉम को गेट से बाहर ला रहे हैं, लेकिन उसकी मॉम मर चुकी है। तभी अगले ही पल उसकी मॉम की जगह वो खुद को मरा देखती है। अब उसे अपने नाखूनों में लकड़ी के टुकड़े दिखाई देते हैं, जैसे उसकी मॉम के थे, और झटके से उसकी आँख खुल जाती है। तभी उसे रूम के कोने में कोई बैठा दिखाई देता है। ये एक बूढ़ी सी औरत है जो धीरे धीरे उसकी तरफ़ आ रही है। मिया डर के बेड से उठ जाती है। तभी वो औरत डैनियल का पैर पकड़ के उसका अंगूठा खाने लगती है। मिया ज़ोर से चिल्लाती है कि डैनियल उठो। तभी डैनियल उठता है और देखता है कि मिया के मुँह में उसका अंगूठा है। वो झटके से अपना पैर खींच लेता है, जिससे मिया को होश आ जाता है। मिया कहती है कि वो औरत कहाँ गई जो तुम्हारा अंगूठा खा रही थी। डैनियल कहता है कि वो तुम थी मिया। अब डैनियल वहाँ एक सेकंड भी नहीं रुकता और फ़ौरन वहाँ से चला जाता है। अब मिया अकेली हो जाती है, उसे कुछ समझ नहीं आता। वो बैग में से वही हाथ निकालती है और कहती है, Mom talk to me. तभी उसके सामने उसकी मॉम आ जाती है। मिया पूछती है कि क्या आपने सच में नींद की गोलियाँ खाई थी? उसकी मॉम कहती है, मैंने जानबूझ के नहीं किया, मैं तुम्हारे साथ रहना चाहती थी। राइली की मदद करो मिया, वो बहुत दर्द में है। और हमें मिया दिखाई जाती है जो बस गुमसुम सी बैठी है। इसके बाद मिया अपने बेड पे सो जाती है, लेकिन अकेले नहीं, उसके साथ थी उसकी मॉम। अब अगली सुबह राइली को उसकी मॉम और जेड स्पंज बाथ दे रहे थे। तभी उसकी मॉम को कॉल आता है। वो जेड को राइली का ध्यान रखने का कह के वहाँ से चली जाती है। अब जेड राइली से बात करने की कोशिश करती है। कुछ ही देर बाद हल्का सा होश आते ही वो जेड को उसी हाथ पे काट लेता है जिस हाथ से जेड ने राइली की जान बचाई थी। तभी जेड राइली को धक्का दे के वहाँ से दूर चली जाती है। अब गिरा हुआ राइली जोर जोर से अपना सर बाथरूम की दीवार पे मारता है, जिससे वहाँ की टाइल भी टूट जाती है। लेकिन एक शैतानी हँसी के साथ राइली अपने सर को मारता रहता है और पूरे बाथरूम में खून फैल जाता है। अब राइली बाथरूम के फर्श पे पड़े अपने ही खून को चाटने लगता है। खून चाटते हुए उसे दौरे आने लगते हैं। तभी वहाँ उसकी मॉम और एक नर्स आ जाती है, लेकिन जेड दूर बैठी बस देखती रहती है। अब सभी हेली के घर पे मिलते हैं, जहाँ मिया कहती है कि क्या तुम लोगों को अजीब सी चीजें दिखाई देती हैं। वो कहती है कि मुझे मेरी मॉम दिखाई देती है, वो भी बिना उस हाथ को पकड़े, और एक ने तो मेरे घर पे डैनियल पे हमला भी किया था। तभी जॉश कहता है कि डकैत को भी बिना इस हाथ के आत्माएँ दिखने लगी थी। जॉश कहता है कि ये हाथ उसी ने दिया था। उसने इस हाथ के चक्कर में अपने भाई कोल को चाकू मारा और फिर खुद की जान ले ली। मिया कहती है कि क्या हम कोल से एक बार मिल सकते हैं? अब जॉश इन सबको कोल के पास ले जाता है और कोल को सारी बात बताता है। कोल कहता है कि तुम्हें एक छोटे बच्चे को ये नहीं करने देना चाहिए था, पर डरने की जरूरत नहीं है। समय के साथ वो आत्माएँ कमजोर होती जाएँगी। राइली की बॉडी अपने आप उन्हें बाहर निकाल देगी। जेड कहती है कि ऐसा कुछ नहीं हो रहा, वो उसे मार रहे हैं। कोल कहता है कि इसके सिवाय और कोई रास्ता नहीं है। ये सुनते ही जेड वहाँ से चली जाती है। मिया उसे रोकती है तो जेड का गुस्सा फूट पड़ता है। वो कहती है कि तुम्हारे कारण राइली आज मौत के मुँह में है। मिया उसे शांत करते हुए कहती है कि क्या किसी ने उस दिन वो कैंडल बुझाई थी? मिया कहती है कि हो सकता है हमने कैंडल ना बुझाई हो, इसीलिए वो रास्ता खुला रह गया हो। हमें एक बार फिर से राइली के साथ ये करना होगा और फिर हम उस कैंडल को बुझा देंगे जिससे वो रास्ता बंद हो जाए। जेड गुस्से में होती है लेकिन अपने भाई को बचाने के लिए मान जाती है। अब तीनों हॉस्पिटल आते हैं, जहाँ जेड कहती है कि मॉम एक घंटे के लिए बाहर गई है, हम अभी ये कर सकते हैं। अब डैनियल कैंडल जलाता है और मिया राइली का हाथ पकड़ के उस हाथ पे रखती है और कहती है टॉक टू हिम, लेकिन कुछ नहीं होता। तब मिया कहती है कि हो सकता है राइली की आत्मा अभी यहीं हो, मैं उससे बात करने की कोशिश करती हूँ। जेड उसे मना करती है लेकिन मिया नहीं मानती और हाथ पकड़ के कहती है राइली Talk To Me. तभी मिया के सामने एक छोटी बच्ची की आत्मा आती है। मिया उससे पूछती है कि क्या तुमने राइली को देखा है? वो बच्ची कहती है, मैं तुम्हें उसके पास ले जा सकती हूँ। और अब वो बच्ची कहती है, I let you in. Mia एक झटके के साथ वहां पहुंच जाती है जहां राइली है। वो देखती है कि कई सारी बुरी आत्माएं राइली को घेरे हुए हैं और उसे नोच रहे हैं। राइली बेहद बुरी हालत में है, मदद के लिए चिल्ला रहा है। तभी जेड मिया से वो हाथ खींच लेती है और मिया वापस अपनी दुनिया में आ जाती है। अब मिया रोने लगती है। उसने अभी अभी राइली का दर्द महसूस किया था। वो रोते हुए कहती है कि ये आत्माएं रुकने वाली नहीं है, वो राइली को नहीं छोड़ेंगे। अब हम देखते हैं कि मिया अपने घर आई है, जहां उसके डैड उसे अपने पास बैठाते हैं और कहते हैं कि मैंने तुमसे एक बात छुपाई थी, मुझे लगा तुम्हें इस बात से दुख होगा, लेकिन ये मेरी गलती थी। अब वो एक चिट्ठी पढ़ते हैं जिसमें मिया की मॉम इन दोनों से माफी मांग रही थी और कह रही है कि मैं परेशान हूँ, मुझे इस दर्द से मुक्ति चाहिए, लेकिन मेरे जाने के बाद ये सोचना कि मैं खुश हूँ। यानी मिया की मॉम डिप्रेशन में थी और जानबूझ के खुद को खत्म किया था क्योंकि उनकी मानसिक हालत ठीक नहीं थी। अब दोनों गले मिलते हैं। तभी मिया को अपनी मॉम दिखाई देती है जो कह रही थी कि ये झूठ बोल रहा है, ये सच नहीं है। अब मिया जैसे ही रूम में आती है, उसकी मॉम कहती है कि वो तुम्हारे डैड नहीं है, उस बुरी आत्मा ने उनका रूप ले लिया है। तभी उसके डैड कहते हैं कि दरवाजा खोलो और रूम का गेट जोर जोर से बजाने लगते हैं। लेकिन हम देखते हैं कि मिया के डैड अभी भी बाहर सोफे पे ही बैठे हैं। तभी मिया की मॉम कहती है कि हमें राइली की मदद करनी होगी। मिया पूछती है कि कैसे, मैं क्या करूं? तो उसकी मॉम कहती है कि तुम्हें राइली को मारना होगा, तभी उसे इस दर्द से छुटकारा मिलेगा, यही एक रास्ता है, मैं उसका पूरा ध्यान रखूंगी। तभी मिया के डैड गेट खोल के अंदर आ जाते हैं और मिया पे हमला कर देते हैं। मिया बचने की कोशिश करती है, लेकिन उसके डैड का रूप ली हुई आत्मा उसका गला दबाने लगती है। ये आवाजें सुन के मिया के रियल डैड उस रूम में आ जाते हैं तो मिया को जमीन पे पड़ा देख उसके पास जाते हैं। ठीक उसी समय मिया उस आत्मा को मारने के लिए अपने पास पड़ी कैंची को उठा के उसके गले में घुसा देती है, लेकिन हकीकत में वो कैंची उसके रियल डैड के गले में लगी थी। अब अगली सुबह मिया जेड को कॉल करती है और कहती है कि मुझे राइली को बचाने का तरीका मिल गया है, तुम्हें जल्दी से मेरे घर आना होगा। जेड फौरन हॉस्पिटल से मिया के घर की तरफ निकलती है। तब पता चलता है कि मिया ने ये कॉल हॉस्पिटल के बाहर से ही किया था। अब मिया राइली के रूम में आती है। तभी वहां राइली की मॉम भी आ जाती है। वो मिया से अपने बर्ताव के लिए माफी मांगती है। वो कहती है कि राइली के अंदर कोई नशे की चीज नहीं मिली, ये उसकी दिमागी हालत के कारण हो रहा है, मुझे माफ करना, मैं तुमसे नाराज हुई, राइली और हम सब तुम्हारी फैमिली हैं। तभी मिया कहती है कि क्या मैं राइली से अकेले में बात कर सकती हूँ? सू कहती है कि बिल्कुल कर सकती हो, और वो रूम से बाहर चली जाती है। अब मिया राइली का हाथ पकड़े हुए थी। तभी राइली की जगह वही बूढ़ा आदमी आ जाता है।
वो कहता है कि राइली मेरा है, हमेशा हमेशा के लिए। तभी मिया वही कैंची निकालती है जिससे अपने डैड को मारा था, लेकिन वो राइली को नहीं मार पाती। इधर जेड मिया के घर जाती है तो उसे मिया के डैड खून से लथपथ दिखाई देते हैं, लेकिन वो अभी भी ज़िंदा थे। जेड फ़ौरन अपनी मॉम को कॉल लगाती है और पूछती है कि क्या मिया वहाँ पे है। उसकी मॉम कहती है कि वो राइली के पास ही है। जेड कहती है कि मिया खतरनाक है, आप जल्दी से राइली के पास जाओ। अब जैसे ही सू रूम में आती है तो वहाँ ना तो राइली होता है और ना ही मिया। तभी जल्दी से जेड हॉस्पिटल आ जाती है तो उसे सड़क पे मिया दिखाई देती है, जो राइली को व्हील चेयर पे कहीं ले जा रही है। जेड फ़ौरन मिया के पीछे भागती है। तभी हम देखते हैं कि मिया को व्हील चेयर पे वही बूढ़ा आदमी दिखाई दे रहा है और मिया उसे हाईवे पे ले जा रही है और मिया के पीछे उसकी मॉम होती है, जो कह रही थी कि मिया तुम बिल्कुल सही कर रही हो, मैं राइली का ध्यान रखूँगी। लेकिन हम देख सकते हैं कि ये कोई और है जो मिया की मॉम की आवाज में मिया से बात कर रही है। तभी जेड वहां आ जाती है, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। सामने से आ रही तेज रफ्तार कार से एक चीज टकराती है। ये मिया थी। अब सड़क पे घायल पड़ी मिया उठती है। वो देखती है कि जेड ने राइली को अपनी गोद में पकड़ रखा है। तभी मिया सीधे हॉस्पिटल पहुँच जाती है, जहाँ उसके पास से राइली को ले जाया जाता है और जिस रूम में उसे ले जाया जाता है वहीं राइली बेड पे बैठा जेड और अपनी मॉम से हंस हंस के बातें कर रहा है। तभी मिया को अपने डैड दिखाई देते हैं। वो अपने डैड को आवाज लगाते हुए उनके पीछे जाती है। तभी साइड में राइली बिल्कुल ठीक हो गए जेड और अपनी मॉम के साथ हॉस्पिटल से बाहर जा रहा है और एक एक कर हॉस्पिटल की लाइट्स बंद हो रही हैं। अब मिया जैसे ही मुड़ती है उसे सामने एक मिरर दिखाई देता है, लेकिन उसमें मिया का कोई रिफ्लेक्शन नहीं होता। अब मिया अपने हाथों को देखती है तो उसकी अंगुलियां टूटी हुई हैं। तभी मिया अपने डैड को आवाज लगाती है, लेकिन वो नहीं सुनते और एक लिफ्ट में चले जाते हैं और एक एक कर सारी लाइट्स बंद हो जाती हैं। देखते ही देखते वहां पूरा अंधेरा हो जाता है। तभी माचिस जलने की आवाज के साथ एक हल्की सी रोशनी दिखाई देती है। अब मिया उस रोशनी की तरफ बढ़ती है जहां कोई अपना हाथ आगे किए हुए है। मिया जैसे ही उसका हाथ पकड़ती है वो एक रूम में पहुंच जाती है जहां कई सारे लोग बैठे हैं। तभी वो इंसान कहता है, आई लेट यू इन, और मूवी यही एंड हो जाती है। यानी जिस गेम से ये सब शुरू हुआ था, अब मिया खुद उस गेम का पार्ट बन गई थी। जैसा मिया ने कहा था कि उसे एक सपना बार बार आता है कि उसे मिरर में अपना रिफ्लेक्शन नहीं दिखता, और ये सपना एंड में सच भी हुआ। यानी मिया में भी कहीं ना कहीं थोड़ी साइकिक पावर थी। अब बात कर लेते हैं मिया के मॉम की। क्या वो सच में मिया की मॉम थी? मुझे लगता है कि वो मिया की मॉम नहीं थी, क्योंकि जब वो आत्माएं इन लोगों में आती थी तो इनके बारे में इनकी सारी बातें, इनके सारे राज जान जाती थी, तो उन्हें मिया और उसकी मॉम के बारे में पता था। और जब राइली की बारी आई तो आत्माओं ने कमजोर कड़ी मिया को चुना और राइली के सामने मिया की मॉम बन के आए और मिया को बातों में उलझाए रखा और राइली को पूरा वश में करते ही उसकी मॉम की आत्मा हट के वहां शैतान की आत्मा आ जाती है और राइली को नुकसान पहुंचाने लगती है ताकि वो आत्मा के वश में वहीं मर जाए। ऐसा होने पे वो हमेशा के लिए उनके साथ फंस जाता। और लास्ट में हम देख सकते हैं कि आवाज़ तो मिया के मॉम की थी, लेकिन उसका चेहरा बिल्कुल अलग था, यानी वो मिया की मॉम नहीं थी। अब बात कर लेते हैं कैंगरू वाले सीन की। वो सीन मिया की सोच को दर्शाता था, चाहे कोई कितना भी तकलीफ में क्यों ना हो, मिया उसे हर्ट या मार नहीं सकती थी। और यही राइली के केस में हुआ। सभी आत्माएं यही कह रही थी कि उसे आज़ाद कर दो, जैसा कि खुद राइली ने भी उस कैंगरू के लिए बोला था। लेकिन मिया की यही कमजोरी राइली के लिए वरदान साबित हुई। आत्माओं के वश में होते हुए भी उसने राइली को नहीं बल्कि खुद को कार के आगे ढकेला। ये मेरी फर्स्ट और लास्ट हॉरर मूवी थी, इसके बाद नो हॉरर। अगर मेरी स्टोरी टेलिंग अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को हेली और जॉश जैसे कमीने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें और आप इसे लाइक करना ना भूलें। आप सुन रहे थे Movie Mirror बाय अवी। मिलते हैं अगले नॉन हॉरर वीडियो में। तब तक अपना और अपनों का ध्यान रखें। बाय।